आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज मैं झारखंड का बहुत ही फेमस छिलका बनाने जा रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें अरवा चावल को भिगो लेना है चार से पाँच घंटे के लिए। ये मैं भिगो ली हूँ, इसे अच्छे से धो ली हूँ और इसे मैं जार में डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। एकदम महीन पेस्ट बना लेना है हमें इसका। इस तरीके से पानी को डालकर बहुत ही टेस्टी लगता है ये छिलका, बनाना भी बहुत आसान है। ये मैं अच्छे से पेस्ट बना ली हूँ, इसे मैं एक बर्तन में निकाल लूँगी। इसमें मैं पानी डालकर एकदम पतला घोल तैयार कर लूँगी। इस तरीके से पेस्ट बन गया है। अब मैं इसमें पानी को मिला दूँगी और ये पतला घोल बना दूँगी। और तावा को हमें गर्म कर लेना है और इसमें सूती कपड़े से इस तरीके से तेल को लगा देना है। सरसों तेल में मैं बना रही हूँ। और इस तरीके से जो मैं घोल बनाई थी उसे डाल दी। और इसे मैं अच्छे से फैला दूँगी। एकदम पतला छिलका बनकर तैयार हो जाएगा। आप लोग भी इसे आसानी से बना सकते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। इस तरीके से हमें ढक देना है। ये अच्छे से इस तरीके से पक जाएगा और इसे पलट दूँगी। ये अच्छे से पक गया है। अब मैं इसे निकाल लूँगी इस तरीके से फोल्ड करके। सभी को मैं इसी तरीके से बना लूँगी। आप लोग भी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ये देखिए फ्रेंड्स, सभी को मैं बना ली हूँ। इसे आप आलू का सब्ज़ी के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा।